अब हुआ है, इस चेप्टर का भी मेरा मन कर रहा है, रेग्लरी लिया जाए, ताकि मैं जल्दी से जल्दी खतम करपाऊं, तीन दिन, हफ्ते में तीन दिन मिलते हैं, 6 घंटे में कहां सोगा, उसमें पूरा कंसर्ट भी बताना है, उसमें बहुत सारे छीज़े बताना होता है अब वैसे तो मज़ा नहीं आता है मैंने ऐसे लिखा भाई इसका इसका ऐसे करना हो जाएगा यह भी करना हो जाएगा फिर पेपर देही नहीं पाऊँगे को चलो कुछ ना कुछ प्लान करते हैं सुभे नौ बज़े की तो चली रही है उस डिवेंचर वाली क्लास को गैप दिया जा सकते हैं ठीक है वह आपका है कौन से वाला इस वाली क्लास को मैं कल शडियूल पता करके होसकता है कल कौन सा दे यह आपका बेटनेस डे थर्स डे सटे डे मैं थर्स डे से न आपकी इसकी भी रेगुलर क्लास कर दूँगा एक शाम को एक सुभै जैसे भी रहेगा शाम को पॉसिबल नहीं है या मैं कॉस्टिंग वाले बच्चों से बात कर लूँगा उनका स्लेबस खतम हो गया एक चेप्टर रहता ह कॉस्टिंग वाले बच्चों का उनका मैं जल्दी लंबी क्लास लेके खतम करके और आपका रेगुलर कर दूँग साथ वज़ेगी मैं एक तो यह पॉसिबलिटी बन सकती है चलिए यह सारा मेरे मन के अंदर ख्याल है बस और यह ख्याल पूरा हो जाए तो बहुत अच्छ का करें सारे एसेट्स की मार्केट वैल्यू लड़ी और लस करते हैं सारी की सारी लाइबलिटी तो हमारे पास हूं जाएगा इसके बाद हम मैथकी कि बात करें मैं यहिंत इस जब लेंगे तो इन एसेट को consider नहीं करना यह सीखता है नेट पीमिंट मेफ़ड़ बहुत आसान है सर बहुत कैसे कह सकते हैं देखिये मैं इसको कर दूँ यही पर नेट पेमिंट मेफड़ बना दे नेट कर डार घल अर कि समझना एक चोटा सा और मैंने क्या करा X, Y, Z लिमिटेड को खरीदना है मुझे, मैंने डिसाइड किया है कि इस कंपनी को खरीद लेते हैं और खरीदने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, बात किसे करने पड़ेंगे, इसके शियर होल्डर फंड से बात करना होगा, यानि मैंने बोला भाई तेरा क्या एसेट्स है whatever तू समझ तू इधर आजा शेयर होल्डर फंड के अंदर इसका रिजर्वेंच सर्प्लस हो गया इक्वटी शेयर हो गया है और चीजर्वे मैं देख ऐसी बात है मैं तेरी कंपनी को खाली खाली रही है और मैं तिरको यह चीज़े दे रहा हूं मैं तिरको 10 लाक रुपए दे रहा हूं नगत मैं अपनी कंपनी के मैं तुझे शेर्स दे रहा हूं जिसकी कीमत 20 लाक बनती है अपनी कंपनी के मैं प्रफरेंश शेर दे रहा हूं जिसकी कीमत तेरी बनता है 10 लाक रुपए और ये तीन पेमिंट मैं तुझे दे रहा हूं और टोटल तू लगा ले चालिस लाख रुपए तुझे मिल रहे हैं अब तू जो मर्जी समझ मेरी तरफ से तेरी कंपणी के ओकाद कितनी है चालिस लाख जो कि मैं देने के लिए रेडी हूं अगर तू दे सकता है तो बता नहीं दे सकता तो बाती खाता हूं यानि पहले वाले केस में हमें net assets वाले केस में इसके सारे assets liability के बाद हमें सामने वाले company का valuation करना पड़ता था सामने वाले company की एक उकाद पता करनी थी कितने में उसे खरीदा जाएगा लेकिन इस वाले में हम उसकी valuation नहीं करेंगे एक अंदाजा ले लेंगे कि इस company में इतने में खरीद लेंगे तो same मैंने कहा कि भाई तेरी company को खरीदा जाएगा इतने में मैं पूरा payment या तो मैं बोल दूँगा भाई तेरी company को debenture भी है न और उस debenture वाले को मैं अपनी company के debenture दे दूँगा तो इसमें इसका क्या फायता भाई liability वाले को तु लाइबलिटी दे रहा है तो जब तु मेरी company को खरीद रहा है तो उस situation में सारी चीजे तो देना ही देना है तुझे liability वाले को liability देना है चाहे मैं उसको ब्यार दे दू चाहे मैं उसको प्रेफरेंश यर दे दूचाहे मैं उसको एकविटी शेर दे दूचाहे मैं उसको अपनी company के debentures दे दूँ प्री में के ले भाई डिबेंचर तेको बाद में पैसे मिल जाएंगे कुछ भी दिया जा सकता है तो अगर कुछ भी मैं इसको देने के लिए तैयार हूँगा देट इस उन सभी का टोटल क्या होगा पर्चेश और जैसे ही इन सभी को जोड़ा जाएगा उन सभी को जोड़ा जाएगा उन सभी को जोड़ने के लिए के बाद हमारा यह क्या माना जाएगा सर यह माना जाएगा हमारा परचेज consideration मतलब देखो तो इसका ना एक पार्ट जो हम पहले निकाल के जो इसको देते थे ना इसके अंदर के तरह को यह दे देंगे यह दे देंगे यहां X है भईया Y है भईया Z Limited Company है इस company को require किया और इसका shareholder है और इसका debenture भी है जब मैं इस company को खरीदूँ गा जब SKD Limited को खरीद लेगा तो क्या मैं इस company के shareholder को payment करने के बाद इसके सारे liability पे मेरा अधीकार है और इसके सारे assets पे भी मेरा अधीकार है इसका मेरा कहने का मतलब है कि इसके जितने भी liability उसकी payment करने के जिम्मेदारी मेरी बन जाएगी और जितने भी assets है उसको बेचना या फिर अपने assets में merge करने के जिम्मेदारी मेरी बन जाएगी यही कहानी होगी अब मैंने कहा कि भाई देख shareholder मैं तुझे क्या दूँगा equity share capital दूँगा मैं तुझे क्या दूँगा preference share capital दूँगा 10 रुपे का ये दूँगा 20 रुपे का ये दूँगा तुझे cash भी 5 रुपे दिया जा और उसके बाद तेरे जो debenture holder है इसको मैं क्या करूँगा 100 रुपे इसको पार्ट नहीं है अगर मैं इससे कहूँ का तेरे को मैं debenture भी दे रहा हूं जिसके payment बाद में ली हो न तुझे वापस तो दूँगा redemption के time पर मैं तुझे दे रहा हूं मान लेते हैं 20 रुपे का मैं मैं तुझे दे रहा हूं तो यह 55 रुपे काउंट हो जाएगा अगर इसके मालिक का debenture दिया जा रहा है लेकिन इसके debenture holder को ही debenture दे के discharge किया जा रहा है तो वह purchase consideration का पार्ट नहीं माना जाएगा समझ रहे बात आप तो मिलकुल basic सा point सा तो मेरे इसाथ से आप देखोगे के net payment method जो है net payment method जो है तो ऐससे situation में कि नेट payment method जो है ऐससे situation में net payment method के अंदर हमारा बहुत आसान सवाल बन जाता है और आपको इधर उधर की बाते बोलेगा लेकिन आपको इस question में फिक्या करना है कि भाई मालिक को क्या दे रहे खालके निकालना है मालिक के बात करें जो सामने वाले का payment शकलना है अब यह आपके अंदर बहुत सवाल है और मैं अभी बाद में मैं discuss करेंगे तोटल assets, टोटल net payment method के एसाब से, कहता है, रजनी गंदा रजनी गंदा लिमिटेड एक company है, absorb वाई, वसुंद्रा लिमिटेड, इसका मतलब वसुंद्रा लिमिटेड ने रजनी गंदा लिमिटेड को खरीद लिया, मिला लिया अपने में, the consideration being take over, liability, consideration में इसने liability टेक ओवर किया तो करना ही पड़ेगा भाई जब तुम इस कंपनी को खरीदोगे तो इसको सारे लाइबलिटी और एसेट्स के तुमारी जिम्मेदारी बनती है कहता है जो पेमेंट कॉस्ट ऑफ एब्जॉप्शन पार्ट ऑफ पर्चेस कंसिडरेशन कहता है जो पेमेंट एक्चुल कितना हुआता है साहब 17,000 20,000 से उपर नहीं होना चीए एक्चुल 17,000 अगर 21 उता तो 20 से कम हो गया तो हम कम लेंगे सीजी सी बात है ठीक है इसके बाद आगे देखा जाए आगे कहता है दा पेमेंट मेंट टू डिबेंचर एक लाख रुपे डिबेंचर पेमे जाएगा ठीक है यानि आप यहां से यहां तक बात देखेंगे तो कोई भी ऐसी बात नहीं बोली गई है कि उस कंपनी के मालिक को कुछ दिया जाए तो यहां से यहां तक इतने उपर वाली पार्ट है मेरे लिए पर्चेस कंसेडरेशन निकाले उसने बोला कि जो हम पर्चेस कंसेडरेशन हो जाएगा अब आगे बात आई एंड़ पेमिंट कहता है सिक्स्टीन पर शियर इन कैश एंड अलोटेड फॉर्टीन परसेंट प्रफरेंश यह टैन रुपीज इच सिक्स एकुटी शियर ऑफ टैन रुपीज इच फुली पेड एवरी फोर शियर इन रजनी गंदा लिमिटेड दा नेचर ऑफ पर्चेस यहां पर मैंने बताया था एक नेचर ऑफ पर्चेस होता है नेचर ऑफ मर्जर होता है हम बाद में में सीखेंगे तो अब पेमिंट की अगर बात करें कहता है कि हम 16 रुपे पर शियर पेड करेंगे उसके लिए आप आपको क्या जानना होगा सर इस कमपनी के अंदर पहले शेयर कितने हैं तो कमपनी के अंदर शेयर कितने हैं एक बार मैं इसको फिर से साफ कर दूं और आपको समझ में आजाए बताईए company में कितने shares है कहता है consideration take over the liability the payment absorption cost not exceeding payment of debenture holder और यहाँ पे यहाँ पे देखोगे यह line तो purchase consideration पर्चेस consideration सर पर्चेस consideration में देखा जाए तो नंबर वन नंबर वन सर नंबर वन क्या है नंबर वन है कि आप उसको cash में भी देने के लिए तयार हो सर कहां लिखा है ऐसी बात कैश कैता the payment 16 per share in cash जितने भी भाई तेरे company के जितने भी shares है पहले तो मुझे पता करना पड़ेगा मैं तुझे खरीद रहा हूं माल लेते हैं कि इसकी company का जो भी shares निकले भी मैं example अगर 100 share है तो हर share के बदले तुझे नगद भी पैसा दूँगा पहली बात इसको तोला रुपे पर share and allotment one preference share of 10 rupees each and 6 equity share 10 rupees each और 6 equity share भी दिये जाएंगे आपको 6 equity share 10 rupees each fully paid for every 4 share in रजनी गंदा लिमिटेड यहां पर एक चीज मुझे questions में missing है शायद इसके ना मैं लिख देता हूं number of shares एक मिनट रुकिए number of shares missing हो गया है है कि अग्याद कर दो लाक है number of shares मैं बता देता हूं कितने हैं साहब दो लाक इससे आप समझ चाहिएगा भाई सबसे पहले तेरे को क्या मिलेगा तेरे को क्या देना है और क्या लेना है यह देख लिए ठीक है सर तुझे cash दिया जाएगा भाई दो लाक share है question में missing है मैंने बाहर लिख दिया कि number of shares कितने हमारे दो लाक है ठीक है यह आप मान लीजिए questions के अंदर given missing हो गया थोड़ा सा नई nature of purchase के आगए तो दो लाक share है और हर share के बदले मैंने वचन दिया है कि कितना दूँआ तो इसका मतलब सर अब दो लाक का है या दो लाक रुपे का है कि यह भी consideration लेना है दो लाक नंबर यह तो कितने देने पड़ेंगे पहले एक तो यह और प्रफरेंश की बात करते हैं कहता है कि एंड अलाटमेंट वन प्रफरेंश शियर रुपीज एज एच हम आपको एक प्रफरेंश यएद भी देंगे तैन रुपीज एच का तो सर 2、0,002 प्रफरेंश शियर मिल जाएंगे是我 यह प्रफरेंश शियर क्यापिटल कितने परसेट कि पॉटीन कि को परसेट मिल जाएगा दो लाख और एक कितने का मिलेगा 10 लाख का डेट इस आपता कि 20 लाख रुपे तो यह दूँ गहां ध्यान देना लागे कि से चल रहे एक्विट किस्रेंषंतर को मैं हम एसा करते हैं सbud 4 share के बदले हम अपनी company के 6 share दे देते हैं, तो भाईया हर 4 share के बदले, यानि equity share की बात आई तो इसके पास equity share कितने हैं 2 lakh, अगर मैं इसको divide 4 से कर दूँ, तो कहता है कि हर 4 share के बदले आपको कितने दे दूँआ मैं 6, जैसे मैं suppose करो आपके पास 10 रुपे हैं या 10 unit shares है, मैंने कहा, हर 2 के बदले एक नया share दे दूँआ, तो आप कितने share मिलेंगे, तो हर 2 के बदले कितना दूँआ, एक, तो आप divide 2 से कर दोगे, और into 1 से कर दोगे, तो आपको पता चल गया कि आपको कितने मिलेंगे, 5 और वैसे भी मैंने बोला, हर 2 के बदले मैं एक दूँआ, तो आप general calculation कर लो, क्या बनता है हमारा 5 share ही बनता है, इसका मतलब जितने के बदले दिया जाएगा, वो divide हो जाएगा, और into में जितना मिलेगा, यह आप formula, यह general चीज़े हैं हमारी, ठीक है न, अब एक share कितने का देने वाले हम आपको 10 रुपे का, that is अगर हम calculation करें, कितने आगे 30 लाख हो गया अगर totaling करें हम तो 82 लाख रुपे आपको दिये जाएगे, that is आपका माना जाएगा purchase consideration as per net payment method 82 लाख यह सही बता है, तीसला खावने यह सही बता है, आपने एक मिनेट यह देखे, preferential कहता है कहता है and allotment one preference share each and 6 equity share ध्यान दीजेगा, यहाँ थोड़ा सा एक line आपको रहेगे हमसे पढ़ना ध्यान दीजे, कहता है allotment करेंगे, हम preference share और 6 equity share देंगे fully paid वाला देंगे और हर 4 share के बदले तो यह भी 4 से divide हो जाएगा हर 4 share के बदले तो यह आजाएगा हमारा पांच लाग और यह आजाएगा कितने आजाएगे 60 63 यह दुबारा देख लीजे क्या कहता है लाइन आप पढ़ेंगे तो रणिंग में पढ़ना होगा कि भाईया तुझे एक तो हम 16 रुपे पर शेर दे रहें and allotment दे देंगे तेरको preference share and 6 equity share fully paid वाले for every 4 share यहनि हर 4 share के बदले तेरको एक preference share मिल जाएगा और हर 4 share के बदले तेरको 6 equity share दे देंगे और 10 रुपे एक वाला रहेगा तो 10 से multiply करके यह हमारा अब बच्चे कहरे है सर डिवेंचर भी तो है अब देखिए एक बार और पढ़ने क्योंकि मैं जानता हूँ कि इसमें समस्या आएगी अब डिवेंचर को पढ़ें कहता है कि भाई purchase consideration take up payment of absorption कहता है absorption का खर्चा होगा आप बताइए absorption का खर्चा होगा 17,000 क्या ये 17,000 हमने बोला कि जो इसको दिया जाएगा वही purchase consideration का पार्ट माना जाएगा आप बोलरें सर अब अब जोप्शन का खर्चा हो जाएगा तो क्या इसको दिया जाएगा ये नहीं तो ये तो purchase consideration का पार्ट ही नहीं है ठीक है आगे कहता है आगे क्या कहता है दा payment of debentures एक लाख एक लाख रुपे का इस company के उपर debenture था इसको हमने क्या करा कि 10% premium पे पे करने का promise कर लिया यानि हमने इसको बोला भई 10,000 और दे देंगे debenture order तिरको एक लाख 10,000 दे दे देंगे और मैंने इसको payment क्या करा अपनी company के 9% वाले debenture दे दे दिया मैंने बोला भई तिरको 10% वाले debenture तिरको एक लाख 10,000 का ऐसे करते है तिरको अपनी company के 9% वाले एक लाख 10,000 रुपे का debenture दे दे देते है तो ये payment किसको करने की बात कर रहा है shareholder को होने की बात कर रहा है जो उसके shareholder को दिया जाएगा वही PC का पार्ट है बाकी question में इधर उधर की payment की बात करें तो वो purchase consideration का पार्ट ही नहीं अभी और भी question करेंगे इसका 10 रुपे इच है तो मैंने 10 से multiply किया ना ये रहा 10 रुपे इच है 10 से multiply किया मैंने equity share capital को भी पार्मिट ये ये calculation है जर्नल है चीक है